हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 18 का RC वर्जन एप्पल ने रिलीज कर दिया है। 18 का RC वर्जन यानी कि 18.0 का, और इसमें एक वो फीचर आ गया है जो iPhone 16 का लॉन्च इवेंट अगर आपने हमारे चैनल पे देखा होगा तो, नहीं हो देखा होगा तो देख लेना। वो फीचर जो है आपके सभी आईफोन्स के अंदर आपको अब iOS 18 के RC वर्जन में और फाइनल वर्जन जो ये है उसमें देखने मिलेगा। फाइनल वर्जन क्या होता है, RC वर्जन क्या होता है, थोड़ा आगे जाके मैं आपको समझाता हूँ। फिलहाल अपडेट का साइज पहले देख लीजिए। तो अपडेट का साइज निकल के आया है six point eight seven GB का। इतना बड़ा update size क्यों है? क्योंकि पूरा अपडेट जो है यहाँ पे री इंस्टॉल होता है। इसमें डरने की कोई बात नहीं, आपके फोन का कोई स्टोरेज स्पेस वगैरह ये ज्यादा नहीं घेरेगा, जितना पहले वाले अपडेट में था उतना ही रहेगा। लेकिन अगर आपका फोन सिक्सटी फोर जीबी वगैरह का है या बहुत कम स्टोरेज स्पेस में बची है तो हो सकता है आपका फोन आपको बोले कि कुछ ऐप्स डिलीट कर दो या कुछ डेटा आपका डिलीट कर दो। ये अपडेट इंस्टॉल होने के बाद फिर से आप उसको वापस री इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे इस अपडेट के अंदर देख सकते हैं आप पूरी लिस्ट है iOS 18 में जितनी भी चीजें हैं पूरी यहाँ पे आपको दिखाएगा। ये वैसा है बिल्कुल फीलिंग जैसा iOS 17 से आप पहली बार iOS 18 पे अपडेट करेंगे। तो अगर आप अभी भी iOS 17 के किसी वर्जन पे चल रहे हो और iOS 18.0 का आपको अपडेट आता है तो अपडेट इस तरीके से देखने मिलेगा और इतने सारे नए फीचर्स जो है उसमें एक साथ मेंशन्ड आपको देखने मिलेंगे। iOS 18 के RC वर्जन को डाउनलोड इंस्टॉल करने के पहले जो पुराना वर्जन था उसका ये स्क्रीनशॉट है, ये सारा डेटा है। तो 18.0 था, 18.0 ही रहने वाला है क्योंकि ये 18.0 के ही बेटा 1 2 3 4 5 6 7 8 थे और अभी उसी का RC वर्जन आ गया है। अपडेट से पहले का अवेलेबल फ्री स्पेस आप देख सकते हैं five seventy three point eight eight GB था। अपडेट से पहले जो बिल्ड नंबर था उसके एंड में ए था, हमको लग ही रहा था कि अगला जो है RC वर्जन आएगा और RC वर्जन ही आया। अपडेट से पहले जो मोडेम फर्मवेयर था वो था three dot zero two dot zero eight. Update के बाद यहाँ पे देख सकते हैं iOS वर्जन 18.0 ही है। अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ गया है जो कि बहुत अच्छी बात है। और iOS 18 के हमने बेटा अपडेट्स के अंदर ये जरूर देखा है कि जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो अपडेट करने के बाद बढ़ जाती है, तो ये बहुत अच्छी बात है। और एक तरीके का टेंशन जो है नहीं रहता हमारे दिमाग में कि क्या होगा, आप स्टोरेज स्पेस कम हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्ड नंबर जो है ये स्टेबल वर्जन का बिल्ड नंबर आ चुका है। अभी RC2 अगर नहीं आता है तो यही फाइनल स्टेबल वर्जन आपको देखने मिलेगा twenty two A thirty three fifty four. ये अगर आ गया मतलब फाइनल स्टेबल वर्जन आ गया। इस अपडेट में कोई मोडेम फर्मवेयर आपको क्या नया देखने मिल रहा है? तो बिल्कुल भी नहीं, कोई नया मोडेम फर्मवेयर देखने नहीं मिल रहा। लेकिन iOS 17 से जब जाएंगे आप फाइनल वर्जन के ऊपर iOS 18 के, जो आने वाला है कुछ दिन में कब आएगा वो बताऊंगा आपको, तो आपको नया मोडेम फर्मवेयर देखने मिलेगा। अब यहाँ पे बिल्ड नंबर पे वापस आ जाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये RC और स्टेबल वर्जन में फर्क क्या है। अगर आप बेटा अपडेट्स कर रहे थे तो आपको ये वर्जन अभी मिलेगा, और अगर आप बेटा अपडेट इंस्टॉल नहीं किया हुआ है, iOS 17 पे ही चल रहे हो और वेट कर रहे हो कि एप्पल जो है पब्लिक स्टेबल वर्जन पुश कर दे, तो उस टाइम पे आपको भी यही अपडेट जो है देखने मिलने वाला है और यही बिल्ड नंबर आपको देखने मिलने वाला है। अगर अभी RC2 नहीं आता तो RC2 आता है तो वो इंस्टॉल करेंगे तो उसका और स्टेबल वर्जन का बिल्ड नंबर सेम रहेगा। तो ये स्टेबल वर्जन है तो पहले क्यों आ गया, आपको क्यों नहीं मिला अभी तक? उसका रीजन ये है कि यहाँ पे जो लोग बेटा अपडेट इंस्टॉल करते हैं उनको एप्पल पहले पुश कर देता था ताकि फिर से एक बार देख लिया जाए कि कुछ बग्स वगैरह तो नहीं है, और बग्स अगर नहीं है तो फिर फाइनल वर्जन आ जाएगा, अगर बग्स है तो फिर RC2 आपको देखने मिलेगा। iOS 18.0 RC वर्जन, इसमें क्या कुछ नया है? तो सबसे पहली बात इसमें जो ये वॉलपेपर था iPhone 15 Pro, Pro Max वाला, ये वॉलपेपर्स का जो पूरा सेट है ये वापस आ चुका है। और सबसे बड़ा फीचर यहाँ पे आया है जो कि iPhone 16 सीरीज के लॉन्च में एप्पल ने चुपचाप पुश कर दिया है, उसके बारे में ज्यादा बात नहीं किया है, तो यहाँ पे वो वाला फीचर भी आ गया। वो फीचर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप अपने फोन के कैमरा में जो है वीडियो मोड में चले जाइए। अब यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको वो बटन मिल रहा है जिसका आपको सदियों से इंतजार था। यहाँ पे देखिए पॉज बटन है। अब ये पॉज कर दिया वीडियो। अब मैं यहाँ पे इस तरीके से जो है फिर से वीडियो को रिकॉर्ड इस पे क्लिक करके करना शुरू कर दूंगा और यहाँ पे देखिए फिर से मैं पॉज कर देता हूँ और यहाँ पे फिर से मैं इसको इस तरीके से रिकॉर्ड करता हूँ और यहाँ पे जाके एंड कर देता हूँ। अब ये जो वीडियो बनी है ये वीडियो कैसी बनी है देखिए आप। अब यहाँ पे ये मैं पहले ये फोन्स दिखा रहा था, उसके बाद पॉज होके ये जो है दूसरा सीन पे चला जाएगा अपने आप। देखिए यहाँ पे चला गया और अब यहाँ पे ये तीसरे सीन पे चला जाएगा। तो यहाँ पे आपकी एडिटिंग की जो मेहनत है, कट करने की जो मेहनत है, अगर आप व्लॉगर वगैरह है तो वो आपकी इसके अंदर बच जाएगी। लेकिन इसके अंदर क्या कोई कमी नहीं है? इसके अंदर कमी है। अब यहाँ पे मैं वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करता हूँ, सपोज मैं पॉज करता हूँ, तो जैसे सैमसंग वगैरह फोन्स में आप फ्लिप कर सकते हैं कैमरा, फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा के बीच में, वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। वीडियो जब चल रही है उस टाइम पे भी फ्लिप करना जो है वो पॉसिबल नहीं है। बस आप ये स्क्रीनशॉट जैसा एक फोटो ले सकते हो और वीडियो को पॉज कर सकते हो। देर है दुरुस्त है, चलो पॉज का बटन तो मिला, तो उसके लिए अब जो है हमको थैंकफुल होना पड़ेगा, लगता है एप्पल को थैंक यू वाला एक लेटर भेजना पड़ेगा। एनीवेज मजाक कर रहा हूं मैं, ये पहले ही आ जाना चाहिए था, बट वो भी आ जाए फ्लिप करने का कैमरा आगे पीछे के बीच में, तो इससे और क्या अच्छी बात हो सकती है। ये सैमसंग के फोन में सभी एंड्रॉइड फोन पे ऑलमोस्ट आता है, तो यहाँ पे भी आ गया। अब लेकिन यहाँ पे इसमें अच्छी बात ये है कि ये कोई Apple Intelligence का फीचर नहीं है और ये रेस्ट्रिक्टेड नहीं है सिर्फ लेटेस्ट iPhone के ऊपर। ये जो मैंने बताया ये 14 pro max है। अब मैं यहाँ पे iPhone 12 पे भी सेम अपडेट कर चुका हूँ, इस पे भी मैं आपको सेम चीज जो है बताता हूँ। तो यहाँ पे हम वीडियो में चले जाते हैं और यहाँ पे देखिए अब वीडियो मैंने ऑन कर दिया तो यहाँ पे भी पॉज का बटन आ गया है। तो पुराने से पुराना iPhone जिसके अंदर आप iOS 18.0 डाल सकते हो, उसके अंदर ये पॉज वाला बटन आपको देखने मिल जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे फीचर्स आगे आने वाले हैं। अभी तो फिलहाल 18.0 RC वर्जन में यही दो फीचर्स है, क्योंकि पूरा एक नया अपडेट ही है, तो हर बार थोड़ी ना 10-15 फीचर्स नहीं डालेगा एप्पल, ऐसे नहीं करेगा। सारे फीचर्स पुश कर दिया था पहले बेटा के अंदर ही, बाद में धीरे धीरे थोड़े थोड़े फीचर्स आए और उनको रिफाइन किया गया। अभी और बहुत फीचर्स आने के हैं जो अभी तक आए नहीं है। सर्टिफिकेशन वगैरह का इंतजार है एप्पल को, और इसमें सबसे बड़ा फीचर रहने वाला है एयरपॉड्स प्रो का। एयरपॉड्स प्रो 2 जो है ये हियरिंग एड का भी काम करेंगे। एप्पल इवेंट की वीडियो अगर आपने नहीं देखी मेरी तो वो जरूर चेकआउट करना, आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या बता रहा हूँ। फीडबैक ऐप में चलते हैं, देखते हैं Release notes जो है यहाँ पे अपडेट किया है या नहीं है एप्पल ने। तो यहाँ पे ये है Release notes इस वाले अपडेट के, जहाँ पे रिजॉल्व इश्यूज जो है मेंशन्ड आपको नजर आएंगे और काफी सारे इश्यूज यहाँ पे देख सकते हैं आप रिजॉल्व एप्पल ने कर दिया है। नोन इश्यूज अभी भी है कुछ जो कि धीरे धीरे एप्पल और आगे वाले अपडेट्स के अंदर जो है अपडेट पुश करके इनको फिक्स करेगा। यहाँ पे भी देख सकते हैं एप्पल कैश से रिलेटेड, ये इसका इंडिया में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन जिन कंट्रीज में एप्पल कैश है वहां पे ये कुछ इश्यूज आपको देखने मिलेंगे। बाकी कैमरा से रिलेटेड भी काफी इश्यूज जो है रिजॉल्व किया एप्पल ने और कारप्ले से रिलेटेड भी इशू जो है रिजॉल्व किया है। iOS 18.1 पे चलने वाला जो मेरा iPhone 15 pro max है, ये तो 14 pro max है, उसके अंदर मैंने देखा एयर ड्रॉप का थोड़ा इशू आ रहा था, तो इस पे भी जो है चेक करेंगे हम कि एयर ड्रॉप सही से काम कर रहा है या नहीं। तो अभी एक चीज जो है, एक फोटो जो है वो एयर ड्रॉप करके मैं यहाँ पे चेक करता हूँ आप ही के सामने। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफी सारे यहाँ पे मेरे पास डिवाइसेस है और मैं अपने एक मैकबुक के ऊपर ये एम वन मैक्स वाले पे ये ड्रॉप करके देखता हूँ और ये यहाँ पे इंस्टेंटली एयर ड्रॉप हो गया। लेकिन वही जो मेरा 15 प्रो मैक्स है जिसके अंदर मैं चला रहा हूँ iOS 18.1 का बेटा 3, उसके अंदर थोड़ा इशू आ रहा है। तो यहाँ पे काफी स्टेबल है ये वाला अपडेट। अभी Battery की कंडीशन चेकआउट कर लेते हैं। तो सेटिंग में चलते हैं, Battery में, Battery में चलते हैं, Battery हेल्थ एंड चार्जिंग में, और यहाँ पे देख सकते हैं मैक्सिमम कैपेसिटी 92% थी और 92% ही है। ये मेरा 14 प्रो मैक्स है जो कि मैं 2 साल से इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक साल तो पूरा प्रॉपर इस्तेमाल हुआ, पूरे बेटा अपडेट्स iOS 17 के इस पे इंस्टॉल हुए जब 92% पे आ गई थी, लेकिन उसके बाद से 1% भी गिरी नहीं। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं इससे कि Battery हेल्थ पे कोई इफेक्ट आपका नहीं पड़ने वाला। लेकिन हाँ, बहुत लोगों की Battery हेल्थ गिरेगी iOS 18 करने के बाद, क्योंकि अब उनके फोन्स को एक साल या 7-8 महीने होने आ गए हैं, रिकैलिब्रेट होती है Battery और उसके बाद Battery हेल्थ थोड़ी बहुत गिर जरूर जाती है। तो उसका दोष आप iOS 18 में मत डालना, वो होने वाली थी तो होके ही रहने वाली है। अगर आपको ऐसा लगता है कि Battery हेल्थ मेरी गिर जाएगी बेकार बेकार में, तो मत करना आप अपडेट। अब नेटवर्क की और Storage की बात करते हैं कि नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम नहीं है, modem update भी नया नहीं आया, तो नेटवर्क के अंदर कोई चेंजेस भी आपको देखने नहीं मिलने वाले। सारी चीजें यहाँ पे सही से प्रॉपर्ली काम कर रही है। एयरड्रॉप वगैरह जैसे मैंने आपको बताया सही से काम कर रहा है, मोबाइल डेटा कॉलिंग और वाईफाई कॉलिंग, ये सारे फीचर्स भी सही से काम इस वाले अपडेट में कर रहे हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और रही बात Storage की, तो Storage का टेंशन लेना ही नहीं iOS 18 के अंदर, क्योंकि इसके अंदर कोई Storage बग वगैरह आपको देखने नहीं मिलने वाला है। काफी सही अपडेट है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं सिस्टम डेटा एकदम मिनिमम रखा हुआ है इसके अंदर, मेरे फोन के ऊपर तो एटलीस्ट कुछ कुछ लोगों का बढ़ जाता है, लेकिन वो फ्लक्चुएटिंग रहता है। यहाँ पे लिखा है फ्लक्चुएट होगा अकॉर्डिंग टू सिस्टम नीड्स, तो क्या मेरे फोन की सिस्टम नीड्स कम है जो इतना कम रहता है? पता नहीं। 15 प्रो मैक्स जो है मेरा प्राइमरी डिवाइस है, उस पर मैक्सिमम टाइम मैं इस्तेमाल करता हूँ सारी चीजें, लेकिन उसमें भी इतना ही रहता है। तो इस मामले में काफी स्टेबिलिटी है और Storage इशूज जो है iOS 17 के जो इनिशियल बेटाज में आए थे वैसा 18 के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। परफॉर्मेंस ओवरऑल काफी अच्छा लगा मुझे, इसमें कोई ग्लिचेस वगैरह या लैग जैसा महसूस नहीं हो रहा है। एटलीस्ट जो लेटेस्ट iPhone है उन पे तो नहीं, जैसे अभी 14 प्रो मैक्स है, 15 प्रो मैक्स है, अभी iPhone 12 भी मैंने आपको दिखाया था कि उसमें क्या नया आया है वो फीचर के अंदर, तो उसके अंदर भी जो है कोई यहाँ पे दिक्कत महसूस नहीं हो रही। तो परफॉर्मेंस भी यहाँ पे अच्छा ही है। और एक बार गीकबेंच का स्कोर भी देख लेते तो हमको समझ में आ जाएगा, एक अंदाजा हो जाएगा। तो सीपीयू का स्कोर देखते, हिस्ट्री में चलते, पिछला स्कोर था 25566463 और ये जो मल्टी कोर का स्कोर था ये ऑन द हायर साइड था। देखिए यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको, ऑन द हायर साइड था। सिक्स फोर जो है 6400 प्लस ये हायर साइड, लेकिन उसको भी बीट कर दिया है iOS 18.0 फाइनल वर्जन या RC वर्जन के स्कोर ने 2566 और 6669। ये 14 प्रो मैक्स है, 15 प्रो मैक्स नहीं है, इसलिए उसका स्कोर और इसका स्कोर फर्क है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं आप। और अगर 15 प्रो मैक्स का देखेंगे तो 7000 प्लस रहता है, क्योंकि ये मैंने बैकअप बनाया था 15 प्रो मैक्स का इसके ऊपर, तो उसके भी स्कोर यहाँ पे आके डिलीट कर देता हूँ मैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी तक का हाईएस्ट स्कोर जो है इसने किया, तो परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत आपको सीपीयू के मामले में तो नहीं आएगी। जीपीयू भी चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पे जीपीयू हिस्ट्री में चलते हैं, पिछला स्कोर था 23,732 और अब का है 23,897। तो ये भी थोड़ा बहुत बड़ा ही है, घटा नहीं है, जितना बड़ा है उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बता रहा हूं मैं आपको कि यहाँ पे ये भी ऑन द हायर साइड है और एकदम टॉप टॉप का स्कोर ही आप समझ लीजिए। यहाँ पे देखिए एक बार पहले भी आया था 22,897 और यहाँ पे एक बार 23,000 भी देखने मिला था, लेकिन उसके आसपास ही अभी का स्कोर भी देखने मिल रहा है। सौ पॉइंट या पाँच सौ पॉइंट इधर उधर जीपीयू के स्कोर में चलता है। अब बात करते हैं गाइस हम लोग Apple Intelligence की। तो Apple Intelligence में चले जाते हैं। Apple Intelligence सिर्फ और सिर्फ आपको मैं बता देता हूं कि ये आने वाला है iPhone 15 प्रो pro max और नई जो 16 सीरीज है उसके लिए। तो अगर आपके पास 14 pro max भी है या आप लेने का सोच भी रहे हो तो बिल्कुल भी आपको Apple Intelligence नहीं मिलने वाला। यहाँ पे देखिए कंपैटिबिलिटी लिस्ट है पूरी, जिसमें iPhone 16, 16 plus, 16 pro max, 16 pro, 15 pro max, 15 pro है और उसके बाद दूसरे मैक और आईपैड्स वगैरह के बारे में यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। उसके अंदर भी जिसमें सिलिकॉन चिप है एप्पल का एम वन से ऊपर वाला उनको मिलेगा, बाकी किसी को Apple Intelligence नहीं देखने मिलने वाला है। Apple Intelligence लेकिन जिन लोगों को मिलने वाला है उनको भी लेटर दिस ईयर करके लिखा है, starting in US English later this year. तो ऐसा नहीं है कि बाद में आएगा, अभी बेटाज में है जो हमारे iPhone 15 pro max पे चल रहा है Apple Intelligence, उसके लिए iOS 18.1 है। तो 18.1 का जब फाइनल अपडेट आएगा तो जिन फोन्स को मिलना है उनको मिलेगा Apple Intelligence, बाकी 14 pro max, 14 pro, 14, 15, 15 plus किसी को भी जो है Apple Intelligence नहीं मिलने वाला। तो ये थोड़ी सी सैड चीज है। Upcoming Updates के बारे में भी मैं आपको अब कुछ बता देता हूं। तो iOS 18 का स्टेबल वर्जन कब मिलेगा आपको? ये तो RC वर्जन है, आप लोग को अगर समझ में आ गया RC version stable version same है, तो इस बात का ध्यान रख लेना कि RC वर्जन जो आ गया है बेटा अपडेट जिन लोगों के पास है वो लोग पहले ही जाके स्टेबल वर्जन RC वर्जन के रूप में जो है उसके फॉर्म में इंस्टॉल कर सकते हैं। रही बात स्टेबल वर्जन, जिन लोगों के पास iOS 17 है उनको कब मिलेगा? तो वो मिलेगा फ्रॉम सितंबर 16। सितंबर 16 को कब आएगा? सुबह से मैं शुरू हो जाना कि भाई अपडेट नहीं आई, अपडेट नहीं आई। सितंबर 16 की सुबह में यूएस में आता है, तो अपने आप क्या रहता है, सितंबर 16 में रात रहता है, 12 बजे आएगा, 11:30 बजे आएगा, 1 बजे आएगा, जब भी आएगा इंशाल्लाह आपको वीडियो बना के बता दूंगा What's New वाला, कैसे इंस्टॉल करना है, क्या करना है, बेटा से स्टेबल पे कैसे जाना है। वैसे बेटा से स्टेबल पे जाने की जरूरत नहीं, आपने RC कर लिया तो बेटा से स्टेबल पे आ गए, लेकिन उसके बाद एक स्टेप होता है वो क्या करना है वो भी मैं आपको आगे डिटेल में बता दूंगा। iOS 18.1 का बेटा 4 ये कब आने वाला है? तो ये अपडेट जो है आपको आजकल में भी देखने मिल सकता है, ये वीक में एक्सपेक्टेड है, हो सकता है आज आ जाए, हो सकता है कि ये अपडेट जो है नेक्स्ट वीक आए, लेकिन ज्यादा इसकी पॉसिबिलिटी है कि इसी वीक में आपको ये वाली अपडेट देखने मिलेगी। और इसमें एक्चुअल में मेन फीचर जो Apple Intelligence वगैरह के आ रहे हैं, लेकिन ये पॉज बटन वाला जो फीचर है वो भी इसमें एक्सपेक्टेड है। तो इसके अंदर आप जो है कोई भी जरूरत नहीं डाउनग्रेड वगैरह करने की। आपको ये पर्टिकुलर एक पॉज बटन वाले फीचर के लिए आप बोलेंगे कि नहीं मैं चला जाता हूं अपने फोन को लेकर iOS 18.0 पे, बहुत लोग के कमेंट आना शुरू हो गए मुझे कि डाउनग्रेड कैसे करूं, तो डाउनग्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है, आपको पॉज बटन उसमें भी मिल जाएगा ना। और अगर आपके पास उतना केपेबल फोन है कि Apple Intelligence सपोर्ट कर रहा है तो उस पर रहना ही समझदारी है। बाकी करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन क्यों अननेसेसरी डेटा के साथ और आपके स्टोरेज में जो कुछ भी है उसके साथ खेलना है, क्योंकि रिस्क होता है डाउनग्रेड करने में, तो बेटर है कि आप डाउनग्रेड वगैरह ना करें। तो ये थी पूरी कहानी दोस्तों iOS 18.0 RC वर्जन की। बहुत बड़ा अपडेट है, बहुत ही मेजर अपडेट है, लेकिन इसमें What's New में मैं सारे फीचर्स आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि सारे फीचर्स आपको मैं बता चुका हूं ऑलरेडी बेटा अपडेट्स में जितने भी बताया। और जो सारे फीचर्स की वीडियो है वो मैं जब रिलीज होगा फाइनल स्टेबल वर्जन उस टाइम पे पूरे फीचर्स को कंपाइल करके आपके लिए वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, ताकि जो लोग नए हैं या फिर जो लोग पुराने भी है लेकिन फीचर्स भूल गए वो लोग ये सारे फीचर्स को अच्छे से देखकर समझकर एंजॉय कर पाए अपने फोन पे। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.